Hello everyone, this side Eva, welcome back to your channel art with Deva. आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग एंड इंफॉर्मेटिव होने वाली है, सो चलिए शुरू करते हैं। सो फर्स्ट ये है फेविक्रिल का मोल्डेड, जिसको मैं मैक्सिमम टाइम Lippan kaam के लिए यूज़ कर चुकी हूँ अभी तक। मैक्सिमम लोगों को ये पता भी होगा कैसे इसे यूज़ किया जाता है, जिसको नहीं पता मैं अभी इसको बता देती हूँ। इसके अंदर दो पैकेट्स आते हैं, आपको इक्वल अमाउंट इस पैकेट से लेना है और इसको अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स आप ऐसे भी कर सकते हो, नहीं तो अगर आप बहुत ज़्यादा अमाउंट ले रहे हो एक साथ देन आप ऐसे रोल करके भी इसे मिक्स कर सकते हो। आज मैं आपको बहुत ही छोटे-छोटे टिप्स एंड ट्रिक्स देने वाली हूँ जो कि आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होगा। जैसे कि क्ले को मिक्स करने के बाद आपके हाथों में ऐसे चिपक के रह जाएगा। सो पहले तो ये आ, आपको ध्यान रखना है, इसे पहले वॉश करना है, नहीं तो अगर आप आगे जाके क्ले को रोल करते हो या क्ले को कुछ भी शेप में कन्वर्ट करते हो तो मैक्सिमम टाइम क्या होता है कि आपकी फिंगर्स की इम्प्रेशन क्ले के ऊपर आ जाती है, नहीं तो क्ले का जो शेप है वो इधर उधर हो जाती है। तो क्ले को तो मैं अच्छे से अभी भी रोल बना सकती हूँ, बट बात ये है कि क्ले इतनी सॉफ्ट स्टेज में होती है ना, अभी आप इसे पकड़ भी नहीं पाओगे, नेल से उसका इम्प्रेशन भी आ जाएगा। सो, इसीलिए सबसे बेस्ट ये है कि पहले आप क्ले को मिक्स करने के बाद इसको maximum to maximum two to five minutes ऐसे ही छोड़ दीजिए एंड उसके बाद आप उसके साथ काम कीजिए। आप देखना कि आपको बिल्कुल ही तकलीफ नहीं होगा, क्ले अच्छे से रोल हो जाएगा। एंड जब भी आप क्ले को रोल करते हो सबसे बेस्ट ट्रिक ये है कि आप थोड़ा सा टैल्कम पाउडर का इस्तेमाल कीजिए, जो कि आप डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हो। किसी भी ब्रांड के टैल्कम पाउडर हो चलेगा, कुछ भी ऐसे स्पेसिफाइड ब्रांड नहीं है। देखिए अभी इसको रोल करना जितना आसान है, पकड़ना उतना आसान है। आप इसे किसी भी जगह पे आराम से पुट कर सकते हो। अभी आपके जो फिंगर्स के इम्प्रेशन है वो बिल्कुल नहीं आएगा क्ले के ऊपर। सो, इस बात का आप ज़रूर ध्यान दीजिए। छोटा सा ट्रिक है बट बहुत ही यूज़फुल ट्रिक है, क्योंकि आ, पहले स्टेज में अगर हम क्ले के साथ काम करेंगे तो क्ले की जो थिकनेस है उसकी uniformity throughout the project नहीं आएगा। सो, इस बात का आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा। अभी तो आप इसे इजीली किसी भी शेप पे कन्वर्ट कर सकते हो, आराम से पुट कर सकते हो। इसको कट करने के लिए आप क्ले कटर का इस्तेमाल कर सकते हो या फिर इस टाइप के पैलेट नाइफ का भी इस्तेमाल कर सकते हो। हाँ, और एक बात, जब भी आप क्ले पुट करते हो उससे पहले आप किसी भी क्राफ्ट ग्लू का ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। किसी भी पीवीए ग्लू होगा तो भी चलेगा। ये जो क्ले है ये एयर के कांटेक्ट में आने के बाद ये ड्राई हो जाती है एंड वंस ये ड्राई हो जाए ये बेस के ऊपर से निकल के आ जाती है। सो ये बात का आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा। जब भी आप प्लेस करते हो तो ग्लू का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा। इसका फाइनल आउटलुक मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है। आजकल हम wall putty से बहुत सारे DIYs बनाते हैं, wall putty से Dough बना के बहुत सारे काम करते हैं। मतलब आजकल मैक्सिमम टाइम हम एयर ड्राई क्ले के जगह में इसे ऑलरेडी रिप्लेस कर चुके हैं।
एंड सबसे ख़ास बात इसका ये है कि इसका प्राइस बहुत ही रिजनेबल है। मतलब आपको इतना बड़ा सा packet only forty to forty five rupees में मिल जाएगा, जिसको आप बहुत बार यूज़ कर सकते हो। अभी आते हैं इसकी प्रपोर्शन पे। मैं यहाँ two tablespoon of wall putty ले रही हूँ और उसके साथ two tablespoon water add कर रही हूँ। इसका Dough बनाना तो बहुत ही आसान है, आप इसे इजीली इस तरह बना सकते हो। बट इसका ड्रॉबैक ये है कि आप जब भी इसे बनाते हो इसके तुरंत बाद ही आप इसके साथ काम करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि wall putty जो है वो बहुत जल्दी ड्राई हो जाता है एंड इसको हैंडल करना कुछ टाइम के बाद बहुत ही मुश्किल हो जाती है, क्योंकि क्रैक होना शुरू हो जाता है उसके अंदर। हम इसे कुछ हद तक ही एडजस्ट कर सकते हैं, कुछ हद तक मिनिमाइज कर सकते हैं वेजिटेबल ऑयल ऐड करके। ऑयल ऐड करने से आपको दो फायदे होते हैं। पहले तो आपके जो Dough है वो बहुत ही सॉफ्ट हो जाती है इंस्टेंटली। दूसरा काम ये है कि जो Dough की लाइफ स्पैन है वो थोड़ा सा बढ़ जाती है, बहुत जल्दी ये ड्राई नहीं होता है इसके बाद। एंड देखिए मैं भी यहाँ ऑयल ऐड करके इसको बिल्कुल ही रेडी कर चुकी हूँ। इसके हेल्प से आप रोल भी बना सकते हो, कुछ भी मोटिव्स वगैरह आपको बनाना है तो भी आप बना सकते हो। मैं ये रिकमेंड नहीं करूँगी आप इसे थोड़ी देर रख के काम कीजिए, क्योंकि ज़्यादातर टाइम ऐसा होता है कि आप अगर बहुत टाइम रख लेते हो तो जब भी आप रोल बनाओगे तो आपके रोल के अंदर बहुत सारे क्रैक्स आ जाएंगे, मोटिव्स के अंदर क्रैक्स आ जाएंगे। सो इसीलिए मैं रिकमेंड करूँगी जब भी आप बनाते हो तुरंत बाद ही आप यूज़ करना शुरू कर दीजिए। आप इसे ध्यान से हैंडल कीजिएगा क्योंकि बहुत ही सॉफ्ट होती है, इसे रोल्स बनाना थोड़ा सा तकलीफ होता है बट रोल्स बन जाते हैं। इसे प्रॉपरली स्टिक करने के लिए आप ग्लू का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा। इसको थोड़ा सा ज़्यादा टाइम स्टोर करके रखने के लिए आप वेट क्लॉथ ले लीजिए। हम जैसे टॉवल से यूज़ करते हैं ना, मैं उसी टाइप के फैब्रिक के अंदर इसे रख रही हूँ, क्योंकि यहाँ जो कपड़ा है उसका वाटर अब्जॉर्बिंग कैपेसिटी बहुत ही हाई है। सो इसके अंदर मैं इसे डाल के रख रही हूँ। जब भी मुझे काम करना है तो मैं निकालूंगी, बट उससे पहले आप अच्छे से अपने हाथों को ऑयल से मसाज कर दीजिए तो काम करने में आपको इजी होगा। जो Dough है वो फिर से सॉफ्ट बन जाएगा। बट आप इसे ज़्यादा देर तक स्टोर करके रख नहीं पाओगे। हार्डली आप इसे एक दिन के अंदर अंदर ही यूज़ कर सकते हो, उससे ज़्यादा बिल्कुल ही नहीं। अभी Lippan kaam Dough के साथ तो होता है और आ, कुछ पेस्ट के साथ भी होता है। अभी हम Dough बनाना तो सीख गए हैं, अभी पेस्ट बनाना सीखेंगे। बट उससे पहले हम जो पेस्ट बनाएंगे उसको एक कोन के अंदर रखेंगे, जो कि जैसे मेहंदी के कोन होते हैं ना, उसी तरह ही तैयार किया जाता है। तो पहले तो मैं आपको कोन बनाना सिखा देती हूँ। आप जब भी ले रहे हो, आप स्क्वायर शेप में इस टाइप के पॉलीथीन टाइप जो गिफ्ट रैपर्स होते हैं ना, उसे यूज़ कर सकते हो, या फिर आपके पास अगर मिल्क के पाउच है तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हो। पहले तो मैं इसको एक कोनिकल शेप दूंगी। जब भी मैं फर्स्ट इसे रोल करूंगी ना, पहले तो मैं इसे सिक्योर कर लूँगी एक सेलो टेप के साथ अंदर के तरफ से। इसको फुल्ली रोल करने के बाद इसको मैं फिर से सिक्योर कर लूँगी सेलो टेप के साथ। यहाँ मैं जो कोन बना रही हूँ इसका मेजरमेंट 13 बाई 13 सेंटीमीटर में है। आप चाहो तो मेजरमेंट आपके हिसाब से बना सकते हो।
सो wall putty के पेस्ट बनाने के लिए मैं पहले two tablespoon of wall putty ले रही हूँ। उसके साथ मैं मिलाऊँगी two tablespoon of Fevicol glue. आप किसी भी टाइप के पीवी ग्लू ले सकते हो। सो, मैं इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। अगर आपके ग्लू बहुत ही थिक है तो आप थोड़ा सा और ज़्यादा ग्लू ले सकते हो, नहीं तो this much of glue is enough. आप इसके साथ one and half spoon of water add कीजिए। wall putty ही ऐसा पेस्ट है जिसके साथ हम वाटर ऐड करते हैं क्योंकि ये बहुत ही ड्राई होता है। अगर आप वाटर ऐड नहीं करोगे तो ये अच्छे से मिक्स नहीं होगा। अगर आप सिर्फ ग्लू के साथ इसे ऐड करोगे तभी भी उसका पेस्ट अच्छा नहीं बनेगा। अब ध्यान दीजिए, इस पेस्ट का कंसिस्टेंसी बिल्कुल ही इसी टाइप के बनना चाहिए। बहुत ज़्यादा पानी का इस्तेमाल मत कीजिएगा, नहीं तो आप आउटलाइंस के लिए इसे यूज़ नहीं कर पाओगे। और बहुत ज़्यादा थिक भी मत बनाइए क्योंकि कोन के अंदर से वो निकलेगा भी नहीं। तो कंसिस्टेंसी बिल्कुल ही इसी टाइप के होना चाहिए, जैसे कोन के हेल्प से आप इसे इजीली इस्तेमाल कर सकते हो आउटलाइंस के लिए खास करके। बस ध्यान दीजिए, आप जब भी कोन को फिल कर रहे हो, आप कोन को हाफ या फिर वन थर्ड ही फिल कीजिए। उससे अगर आप ज़्यादा फिल करोगे तो ऊपर के तरफ से वो निकल आएगा। बट मैं ये बोलूँगी, आप जब भी ये वाला कोन बनाते हो एक दिन के अंदर इसे यूज़ कर लीजिए, क्योंकि उसके बाद आप बिल्कुल इसे यूज़ नहीं कर पाओगे। अभी मैं Lippan kaam के लिए नेक्स्ट पेस्ट बनाऊंगी और इसके लिए मैं यहाँ चॉक मिट्टी ले रही हूँ। ये जो chalk powder है आपको किसी भी हार्डवेयर स्टोर में इजीली मिल जाएगा एंड uh, ये बहुत ही रिजनेबल प्राइस, मतलब थर्टी फाइव रुपीज़ में आपको इतना बड़ा सा पैकेट मिल जाएगा। सो, इसका प्रपोर्शन ऐसा है, मैं यहाँ two tablespoon of chalk powder ले रही हूँ एंड उसके साथ मैं two tablespoon Fevicol glue add कर रही हूँ एंड बस इतना ही हमें मिलाना है, अच्छे से मिलाना है। अगर आपके ग्लू थोड़ा सा थिक है तो आप थोड़ा सा और ज़्यादा ग्लू ऐड कर सकते हो, बट पानी का इस्तेमाल यहाँ बिल्कुल मत कीजिएगा। प्रोफेशनली ये वाला पेस्ट को बहुत इस्तेमाल किया जाता है एंड इसका कॉस्ट भी हमारे लिए बहुत ही रिजनेबल है। अभी नेक्स्ट जो पेस्ट बनाएंगे ये मेरी फेवरेट है। मैं ज़्यादातर जब भी पेस्ट बना के लीपन या फिर Mud-mirror का काम करती हूँ तो मैं marble powder लेती हूँ। ये आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा, ऑफलाइन भी किसी भी हार्डवेयर स्टोर से आप इसे ले सकते हो। मैं यहाँ two tablespoon of marble powder ले रही हूँ, उसके साथ मैं two tablespoon Fevicol glue add कर रही हूँ। ये जो marble powder है बहुत ही फाइन पार्टिकल से बना हुआ है, सो इसीलिए अगर आप two tablespoon of glue add करते हो सेम क्वांटिटी के marble powder के साथ तो आपको और ज़्यादा ग्लू ऐड करने की ज़रूरत बिल्कुल ही नहीं है। आप अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए एंड ये बिल्कुल ही तैयार है। ये मेरे सबसे फेवरेट है क्योंकि इसके साथ मुझे काम करना बहुत ही ईजी लगता है। अभी थ्री डिफरेंट टाइप्स के कोन यहाँ मेरे रेडी है। चलिए मैं इसके साथ काम करके आपको दिखाती हूँ। अभी जो chalk powder है वो थोड़ा सा येलोइश कलर की है, बट बाकी सारे वाइट कलर में होते हैं। देखिए नेक्स्ट डे ये जो wall putty वाला कोन है ये बिल्कुल ख़राब हो चुकी है। इतना हार्ड हो गया कि इसके अंदर क्रैक बाहर से नज़र आ रही है अभी। एंड बाकी जो दो कोन्स है वो बिल्कुल ही परफेक्ट है, आप इसके साथ आसानी से काम कर सकते हो। अभी ये सारे पेस्ट को मैं एक दिन छोड़ के रखी थी ताकि मैं प्रैक्टिकली आपको दिखा सकूँ कि कौन सा पेस्ट आप ज़्यादातर यूज़ कर सकते हो या फिर नहीं कर सकते हो। इसको मैं इसीलिए इंटेंशनली छोड़ के रखी थी। अभी मैं तीनों को डिस्टिंग्विश करने के लिए एक वुडन पैनल ले रही हूँ एंड थ्री डिफरेंट सेक्शंस पे डिवाइड कर रही हूँ ताकि आपको डिस्टिंग्विश करने में इजी हो कौन सा वाला पेस्ट आपके लिए सूटेबल है, आप चूज़ कर सकते हो। एंड यहाँ मैं जो chalk powder की पेस्ट है इसे यूज़ कर रही हूँ फर्स्ट। तो इसे पुट करना तो बहुत ही आसान है, बट इसका जो कलर है ये थोड़ा सा येलोइश, आप ब्राउनिश भी बोल सकते हो, उस टाइप के है। बट कभी-कभी इसका लुक ओरिजिनली भी बहुत ही अच्छा लगता है मुझे, ऐसे ब्राउनिश ही मुझे बहुत पसंद है। सो ये था chalk powder के पेस्ट वाला। फिर मैं यूज़ करूँगी marble powder के पेस्ट एंड ये मेरे सबसे फेवरेट है। इसे बनाना जितना आसान है, इसको अप्लाई करना भी मुझे उतना ही ईजी लगता है। सो अक्सर मुझे जब भी पेस्ट बना के Mud-mirror art या फिर Lippan kaam करना होता है, सो मैं इसी पेस्ट के साथ ही करती हूँ ज़्यादातर। ओके, नेक्स्ट मैं आऊँगी wall putty paste के पास। अभी wall putty paste तो बिल्कुल ख़राब हो चुकी है, तो फिर से मैं यहाँ आपके लिए तैयार कर रही हूँ, खास करके आपके लिए तैयार कर रही हूँ। अभी देखिए इसको जब मैं अप्लाई कर रही हूँ बहुत ही स्मूथली अप्लाई हो रही है, बट बात ये है जब ये ड्राई होगा तब ये थोड़ा सा श्रिंक हो जाएगा क्योंकि इसके अंदर ऑलरेडी मॉइस्चर है। जब इसके अंदर से मॉइस्चर ख़त्म हो जाएगा तो थोड़ा सा वो श्रिंक हो जाएगा। सो, आप ज़रूर ये बात ध्यान पे रखिए, बहुत ज़्यादा पानी का इस्तेमाल मत कीजिए। सो मोर ओवर तीनों पेस्ट यूज़फुल है, आप उसके हेल्प से इजीली काम कर सकते हो। सो आई रियली होप ये वाला वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव एंड यूज़फुल रहा हो। अगर आपको ऐसा लग रहा है देन जाने से पहले इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कर दीजिएगा। हाँ, और एक अच्छा सा इन्फॉर्मेशन ये है कि आज गिव अवे के रिजल्ट डिक्लेयर होने वाला है। सो मैं इसके लिए सेपरेट एक पोस्ट डालूंगी यूट्यूब पे एंड इंस्टाग्राम पे, एज वेल एज मैं सारे स्टोरी पे भी अपडेट कर दूंगी। And I am also so excited for this. So मिलती हूँ बहुत ही जल्दी पोस्ट के जरिए आज सिर्फ सात बजे। आज के लिए इतना ही। Take care and have a good day.